किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। आज के इस वीडियो में हम लहसुन का कंद बड़ा करने के एक फार्मूले के बारे में बात करने वाले हैं। अगर आप लहसुन की पैदावार बढ़ाना चाहते हैं तो आपको लहसुन में कंद का आकार बढ़ाने वाले खाद का प्रयोग ज़रूर करना चाहिए। उसके साथ कंद में चमक बढ़ाने की भी आवश्यकता होती है, क्योंकि अगर कंद में चमक होगी तो वह लहसुन ऊँचे भाव में बिकेगा। लेकिन किसान भाइयों, अगर आप किसी भी खाद को डालकर कंद का आकार व चमक बढ़ाना चाहते हैं तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग प्रकार के खाद फसल में अलग-अलग प्रकार के काम करते हैं। जैसे कि हम नाइट्रोजन डालते हैं तो वह पौधे की ग्रोथ बढ़ाता है। इसलिए हमें लहसुन में कंद का आकार व चमक बढ़ानी है तो कंद का आकार व चमक बढ़ाने वाले खाद का ही हमें प्रयोग करना चाहिए। अब बात करें कि लहसुन में कंद का आकार व चमक बढ़ाने के लिए कौन-कौन से खाद का प्रयोग करना चाहिए, तो इसके बारे में हम वीडियो में पूरी डिटेल के साथ बात करेंगे। इसलिए आप बिना स्किप के वीडियो को अंत तक जरूर देखें और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास जो घंटे के निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। और किसान भाइयों, हम वीडियो में आगे बात करें उससे पहले आपको हमारे नए चैनल के बारे में बताना चाहता हूं। हमने एक नया चैनल बनाए हैं जिसका नाम है उन्नत खेती। उस चैनल पर आपको अफीम की खेती और सभी प्रकार की फसलों के मंडी भाव की रिपोर्ट मिलेगी, आंकड़ों के आधार पर भी और ज्योतिष शास्त्र के आधार पर भी। इसलिए आप हमारे नए चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। हमारे नए चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। किसान भाइयों, अब बात करें कंद का आकार व कंद में चमक बढ़ाने वाले खाद के बारे में, तो इसके लिए आपको के और बी ट्वेंटी का प्रयोग करना चाहिए। के का मतलब है पोटास और बी ट्वेंटी का मतलब है बोरान बीस प्रतिशत युक्त खाद। अगर बात करें हम पोटास की, तो पोटास पौधे के लिए प्रमुख पोषक तत्व तो माना जाता है। पोटास के प्रयोग से लहसुन का कंद अच्छे तरीके से विकसित होकर बड़ा बनेगा। और किसान भाइयों, पोटास का प्रयोग करने से लहसुन की भंडारण क्षमता पर कोई भी असर नहीं पड़ता है, क्योंकि बहुत सारे किसानों का यह मानना है कि अगर हम लहसुन में पोटास डालते हैं तो उस लहसुन को हम ज़्यादा दिनों तक स्टॉक करके नहीं रख सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, पोटास के प्रयोग से लहसुन की भंडारण क्षमता पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। अब बात करें कौन से पोटास का प्रयोग करना चाहिए, तो हमें इस समय एन पी के जीरो जीरो पचास, जिसमें पचास प्रतिशत पोटास होता है, उसका प्रयोग ही करना चाहिए। क्योंकि इस समय पर अगर हम एम ओ पी खाद का यूज करते हैं तो एम ओ पी खाद का रिजल्ट मिलने में कम से कम बीस दिन का समय लगता है। तो बीस दिन में हमारी लहसुन पकने के बहुत नज़दीक आ जाएगी, तो हमें इस समय पर जीरो जीरो पचास खाद का ही प्रयोग करना चाहिए। आप जीरो जीरो पचास पोटास का प्रयोग स्प्रे के माध्यम से भी कर सकते हैं या फिर ज़मीन में चलाकर भी कर सकते हैं। अगर आप स्प्रे करते हैं तो आपको प्रति एकड़ एक किलोग्राम जीरो जीरो पचास खाद का प्रयोग करना चाहिए और पंद्रह लीटर पानी वाले पंप में आपको सौ ग्राम जीरो जीरो पचास खाद डालना चाहिए। या फिर अगर आप गोल बनाकर ज़मीन में चलाना चाहते हैं तो प्रति एकड़ आपको चार किलोग्राम जीरो जीरो पचास खाद का प्रयोग करना चाहिए। अब बात करें अगर बोरान की तो बोरान एक सूक्ष्म पोषक तत्व है। बोरान कंद की गुणवत्ता और कंद में चमक बढ़ाता है। आप इसका प्रयोग भी स्प्रे या ज़मीन में चलाकर दोनों प्रकार से कर सकते हैं। आपको बोरान के लिए बोरान 20 प्रतिशत युक्त खाद का ही प्रयोग करना चाहिए। अगर आप बोरान का स्प्रे करते हैं तो आपको इसकी मात्रा 250 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से रखनी है और 15 लीटर वाले पंप में आपको 20-25 ग्राम बोरान का प्रयोग करना चाहिए। अगर आप ज़मीन में इसका गोल बनाकर प्रयोग करना चाहते हैं तो आप एक एकड़ में एक किलोग्राम बोरान 20 प्रतिशत युक्त खाद का प्रयोग करें। किसान भाइयों, आप पोटास और बोरान दोनों का प्रयोग साथ में कर सकते हैं। अगर आप स्प्रे करते हैं तो दोनों को साथ में स्प्रे कर सकते हैं और अगर आप ज़मीन में चलाना चाहते हैं तो दोनों को साथ में चला सकते हैं। आपको पोटास और बोरान का प्रयोग लहसुन में कंद बनते समय ही करना चाहिए। अगर इस समय आपके लहसुन में कंद का विकास शुरू हो गया है तो आप इस समय पर पोटास और बोरान का प्रयोग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज का वीडियो यही तक था। उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।